यर्प अजनेद जितने मुल्क के हमारे हलाद खराब हो गए हुए न अज मैंने लतीव खोशा साब का बियान पड़ा तो मुझे लगा के बिलकुल इन्होंने ठीक का है क्या बियान था? गवर्णर पंजाब लतीव खोशा ने कहा कि यह भी इरान की तरह का इंकलाब आना चाहिए बियान तो बहुत मज़दार है लेकिन दिया किसने यह तुद्रा देखो क्या वे जूर कि अभी उमर चोटी है सुरे नाश्टी में वसीरी लाग खाते हैं जा उनको कोई स्कूल के इफ्तिताप पर बलाएं तो रोड़ा शुरू हो जाते हैं मैंडी स्कूल जाना या मैं यह नहीं कह रहा हूँ मैं तुम्हें यह कह रहा हूँ के बियान देखो दिया किसने गवर्णर पंजाब ने दिया है 600 कनाल के गवर्णर रहूस में बैट कर यह बयान दिया है देखो तुम और उस मुल्क के बारे में दिया है जिसका सदर पिछले दिनों जिसके बारे में तुमने पढ़ा है और हम भी उसकी आजजी की उसकी दर्वेशी की उसकी सादगी की बार बार बात करते हैं यानि उस मुल्क के सदर के बारे में ये बात की जा रही है उस मुल्क के बारे में ये बात कही जा रही है उस इंकलाब के बारे में ये बात कही जा रही है जिसका सदर जो है अभी पिछले दिनों तुमने ख़बरों में सुना होगा कि वो जब जा रहा था सड़क पर तो एक आम औरत एक फर्यादी औरत जो थी वो उनकी गाड़ी के उपर चड़ गई थी यही तो कमाल है किसी सेक्यूरिटी ने नहीं रोका किसी सेक्यूरिटी एहल कार ने उस फर्यादी खातून की तरफ बंदूक नी तानी किसी ने उसको धके नी दिये किसी ने उसको धपड नी मारे बलके सदर वही जो छोटे कद का बिल्कुल कमजोर सा सदर है जिससे आज आलमी ताकतें जो है बड़ी बड़ी जो है जिनकी टांगे कामती है जिस सदर से वो उस फर्यादी खातून की वज़ा से अपनी गाड़ी से उतरता है और खातून से उसका मसला पूछता है जो एक निजी नौईयत का मसला था और ना सिर्फ ये कि वो मसला सुनता है फौरी तोर पर उसका मसला हल करने के एकामात जारी करता है और उस खातून से माज़त करता है कि तुम्हे अपना मसला हल करवाने के लिए ये कदम उठाना पड़ा उस मुलक के बारे में उस सदर के बारे में हम यानि कहां की बातें कहां fit कर देतें ये मेरा खेल है सितम जरीफी नहीं तो और क्या है यार हमने एक इनकलाब का नाम सुना हुए और तुम यारी जादा अफसूस की बात ये है कि वो लोग इनकलाब की बातें करतें जो स्टेटस को या मुझूदा निजाम के सबसे बड़े बनेफिशरी है चला जाने दो यार जान छोड़ दो शायद खोसा साब ने मुझा किया यार अगर मजाग करना ही था तो किसी और मुलक के बारे में कर देते किसी और इनकलाब की बात कर देते इरान के इनकलाब की बात करनी थी इरान की बात करनी थी जिसका सदर जो है चालिस साल पुराने तीन मरले के घर में रहता है यार और जिस इनकलाब का जो बनी है उसका अपना जो कच्चा घर है वो आज भी कुम में देखा जा सकता है यहाँ तक तरक्की की बात है ना, हमसे कहीं ज्यादा तरक्की आफ्ता कौम है, हर मामले में हमसे को सो मील आगे हैं वो अदर पटवारी दो दो कनाल में रह रहा है पर आप सुनो, उनकी जो एरानी कौवम की पर्चेजिंग पार है, जो पुवत खरीद है, दुनिया में सतरवे नंबर पर है, सेवन्टीन नंबर पर, और उनकी जो इस वक्त वर्ल्ल एकॉनमी में जो उनका नंबर है, वाल्यूम के हिसाब से बीसवे नंबर की एकॉनमी है, अच्छा, यानि फुल का मीर है वो लोग खुद गरीब है, लोग गरीब नहीं है, वहां के हुपमरान जो है, वो सादा तरसे जिंदगी रखने वाले हैं, यार, और उनका जो तसवर है, तरकी का वो हमारा नहीं है, वो हम जैसा नहीं है, ये जो बनी सदर, जो इनकलाब है एरान के बाद पहले सदर बने थे, उन्होंने अपनी किताब माई टर्न टू स्पीक में लिखा है, कि जब इनकलाब के बाद एक मगर्बी सहाफी ने, आयतलला खुमीनी से पूचा था, कि आपके पास ना तो बड़े कोई मेशदान है, ना एंजिनियर्स है, आप किस तरह रहेंगे, आप कैसे सर्वाइब करेंगे, तो आयतलला ने बड़ा तारीखी जवाब दिया था, उन्होंने कहा था, कि हमारे इनकलाब का मकसद ये है, कि हम अपने अवाम को बताएं, हाउ टू डाए, मरना कैसे है, हाई, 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 अच्छा जजी साब आपक पार खोसा कबीले से था, या लतीव खोसा कबीले से है, बार में ये रटाइनला पाड़ जे उनका पदा चले लगे ये नूर लीग को फैदा हो रहा है, वह याहत करनी पाड़ जे का पाई जी ये नूर लीग वाला खोसा है, ये पीपलस बार्डी वाला खोसा है, नेलसल म काउंट से हेर स्टैल की बात करते हैं वो तो आप नाई की तुकाउंट के आगे से घुजरे तो नाई अंदर से वाई लिगाता है खोजा साब यह रूरी नहीं बंदेनों कामी पवे सलाम दुआ दले लिया करो बंदेनों नव शोगी कटानी भाई है दे खोजा साब का तो हेर स्टैल उस प्लाट की तरह का हो गया हुआ जिसकी दिवार पे लिखा होता है यह प्लाट पर आए फ्रोक्त नहीं है क्या मतला है खोजा साब बिकने वाली आदमी नहीं है अपनी पार्टी के साथ लॉयल है पी अजिंगा में दे लेनी एक जोटी सी कमर्शल ब्रेक आरे साथ रहिएगा